एक बार फिर चुनावती पुर्ण स्थिती बन रही है कुछ राज्यों में स्थिती ज्यादा चिंता जनक है ऐसे में गवर्नन्स सिस्टिम में सुधार ये बहुत आवशक है ये मैं समझ सकता हूँ कि साल भरकिस लड़ाई के कारण गवस्ता में भी ठकान आ सकती हैं डीलापन भी आ सकता है लेकिन ये दो तिन सप्ता और अगर हम टाइट करें और अधर गवर्नर्स को बड़ाब मजबूत करें इस पर हमने बल देना चाहिए साथिवा आज की समिक्षा में कुछ बाते हमारे सामने स्पस्ट है और उन पर हमें विशेज ध्यान देने की जरूरत है पहला देश फर्स्ट वेव के समय की पिक को क्रॉस कर चुका है और इस बार के ग्रोथ रेट में पहले से भी ज़्यादा तेज है दूसरा महराश्टर, चछतिसगर, पंजा, मत्बदेश, गुजराद समय कई राज्य फर्स्ट वेव की पिक को भी क्रॉस कर चुके कुछ और राज्य भी इस वर्तेजी से बढ़ रहे हैं मैं समझता हूँ कि हम सब के लिए इस चिंता का विशय हैं सीरियस कंसर्ण है और तीसरा इस बार लोग पहले की अपेक्षा बहुत अधिक कैजियल हो गए हैं अधिक तर राज्यों में प्रशासन भी सुस्त नजर आ रहा है ऐसे में करोना के केसिस की इस अचानक बढ़ोत्री ने मुश्किले ज्यादा पैदा की है करोना के प्रसार को रोकने के लिए फिर से यूद्त स्तर पर काम करना आवश है साथ वे इन तमाम चुनावतों के बाव जो हमारे पास पहले की अपेक्षा बहतर अनुभो है पहले की अपेक्षा अच्छे संसाधन है और अब एक वैक्सिन भी हमारे पास है जन जागीदारी के साथ साथ हमारे परिश्रमी डॉक्टर्स और हेल्थ वर्टर्स हेल्थ केर स्ट्राइब ने स्थीति को समानने में बहुत मदद की और आज भी कर रहे हैं आप सभी में अपने पहले के अनुभाओं का प्रभावी डंग से उप्योग अपक्षित है अब आप कल्पना कीजिए कि गत्व और जिंदिनों में हमारे हाल क्या थे हमारे पास ट्रेस्टिंग लेप नहीं थे इवन मास्ट कहां से मिलेगा यह पीपी केट नहीं था और उ की हम व्यवस्था के एक्णमडर जितना तेजी से बढा सके और वह से स्ट्रेटिजी काम आई हम व्यवस्था हों को बना सके सवसादन खड़े कर पाए अपधाय मारिया से जहां से प्रहां ह्तर कर सकते कर पाए और यह समय का हमने उप्योग किया लेकिन आज जो आज जब हमारे पास सब समसादन है तो हमारा बल और यह हमारे गवर्णनस की कसोगी है हमारा बल माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर होना चाहिए छोटे छोटे कंटेन्मेंट जोन पर सबसे ज्यादा जाहिए जहां पर रात्री कर्फ्यू का प्रयोग हो रहा है वहां मेरा अग्रह है कि उसके लिए शब्द प्रव हमेशा करे कोरोना कर्फ्यू ताकि कोरोना के प्रती एक सजगता बनी रहे तो कुछ लोग यह इंट्लैक्चिल डिबेट करते हैं कि क्या कोरोना रात को हि आता है थकी कतम धुनिया ने भी रात्री कर्फ्यू के प्रयोग को स्विकार किया है क्योंकि हर व्यक्ति को कर्फ्यू समय होता है तो याद आता है कि हन्मे कॉरोना काल मेен 200 जी रहा हूं और बाकी जीवन व्यवस्ताओं को कम से कम प्रभाव होता है। हाँ, अच्छा होगा कि हम कोरोना कर्फ्यू रात को 9 बजे शुरू करें या रात को 10 बजे शुरू करें और सुबह 5-6 बजे तक चलाएं ताकि बाकी व्यवस्ताओं को प्रभाव ज्यादा न हो और इसलिए उसको कोरोना कर्फियू के नाम सही प्रचलीद करें और कोरोना कर्फियू एक प्रकार से लोकों को एजुकेट करने के लिए काम आ रहा है एवर्नेस के लिए काम आ रहा है